हे अब्रिवंग आज मैं बनाने जा रहे हूं मोटी हरी मिर्च का बहुती तीखा चटपटा और सौधिस्ट अचार अगर आप खाने के साथ इसको भी सर्फ करेंगे तो खाने का स्वाद दूबना हो जाएगा तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं एक पैन गरम करेंगे उसमें डालेंगे एक चुम्मच अजवायन, एक चुम्मच मेती और एक चिम्मच जीरा हाफ टेबल स्पून पीली सर्सो और वन एंड हाफ टेबल स्पून राई एट करेंगे गैस फ्लेम हमें लो रखनी है और इस से हमें धीरी- धीरे चलाते हुए रोस्ट करना है अगर अचार में जराख सी भी नमी रह जाए तो अचार हमारा खराव हो जाता है इसलिए इसकी नमी को निकालना बहुत जुरूरी है मसाले अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं अब हमें लेनी है एक प्लेट प्लेट में भी बिल्कुल पानी या नमी नहीं होनी चाहिए अब हम सारा मसाला उस प्लेट में निकाल लेंगे अब एक तडगा पैन को गरम करेंगे और उसमें तीन बड़े टेबल स्पून सरसो का तेल अच्छा बनता है और उसमें आड़ करेंगे वन फूर टेबल स्पून हींग और इसे हमें धुआ निकलने तक गरम करना है अब इन मसालों में एड़ करेंगे 1 tablespoon soft powder, half tablespoon अमचूर powder, half tablespoon healthy powder और 1 tablespoon red chili powder क्योंकि ये मिर्च कम तीखी होती है इसलिए और ये आधा तेल हम इसमें यूज़ करेंगे और बाकी का तेल हम बाद में यूज़ करेंगे अब इन मसालों को हम अच्छे से mix करेंगे इसमें अब हम एड़ करेंगे एक बड़ा चम्मस सिर्का अब हम इसमें एड़ करेंगे तीन tablespoon नमक और इसे हमें अच्छे से mix कर लेना है और इसे हमें दरदरा पीस लेना है अब हम हरी मिर्च में बीच में से cut करेंगे इनकी dental को मैंने cut नहीं किया है अगर आप चाहें तो कर सकते हैं यह देखे इस तरह से हमें इसमें बीच में से चीरा लगा देना है और यह हमें सभी मिर्चों में कर लेना है अब हम करेंगे मिर्च की फिलिंग तो जितनी हमारी हाफ केजी हरी मिर्च हैं उसी के according हमें यह मसाला एज़स्ट कर लेना है तो यह देखे इस तरह से स्पून से मैं सब मसालों को इन हरी मिर्च में भर दूँगे सभी मिर्च को मैंने इस तरह से अच्छी तरह से फिल कर दिया है बस आपको एक बात का ध्यान रखना है आप जो भी बरतन यूज करें चम्मच यूज करें वो बिल्कुछ साफ सुत्री हो इसमें नमी नहीं होनी चाहिए अब यह मैंने लिया है एक जार और मैंने सारी मिर्च को इसमें अच्छी तरह से भर दिया है और जो बचा हुआ तेल था इसे हम उपर से डाल देंगे इस जार को हम थोड़ा सा हिला लेंगे जिससे की तेल उपर नीचे अच्छे से मिक्स हो जाए और इसे हम धूप में भी सुखा सकते हैं तो यह लीजिए तयार है हरी मिर्च को बहुती टेस्टी बहुती चटपटाचा थैंक यू फ्रेंड्स पर वाचिंग इस वीडियो